हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है MY KC POINT में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Lucent GS biology का Prctice Set नंबर 8 और इसके पहले जितने भी Prctice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके पहले वाले सेट में हम लोग 30 प्रश्नों का डिस्कस कर चुके हैं, जो कि सभी प्रश्न आनुवंशिकी से संबंधित प्रश्न थे। इसमें भी सभी प्रश्न आनुवंशिकी से संबंधित ही प्रश्न होंगे। तो आइए देखते हैं 31 नंबर प्रश्न, जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? तो जेनेटिक्स में आनुवंशिकता और विचरण का अध्ययन किया जाता है। ये जेनेटिक्स क्या होता है? तो जेनेटिक्स को सबसे पहले डब्ल्यू वाटसन के द्वारा ही नाम दिया गया था। कब दिया गया था? 1905 ईस्वी में दिया गया था। और जेनेटिक्स को हिंदी में, जेनेटिक्स को हिंदी में आनुवंशिकी कहा जाता है। फ्रेंड्स, इन सेटों को प्रैक्टिस करने के साथ-साथ आप यदि लूसेंट के बुक से थ्योरी पढ़ते हैं तो आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, लैंगिक जनन से आनुवंशिक विचरण कैसे होता है? जीन के सम्मिश्रण से, क्रोमोसोम में बदलाव से और जीन के मिश्रण से ही लैंगिक जनन से, लैंगिक जनन से आनुवंशिक विचरण होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन कहलाता है। अनुक्रम आधार परिवर्तन क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन कहलाता है, उत्परिवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या होती है, कितनी होती है क्रोमोसोम की संख्या? तो 23 होती है क्रोमोसोम की संख्या। द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या 23 होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है? एक्स वाई, एक्स वाई गुणसूत्री ही गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक सामान्य मानव शरीर कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो 46 होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में नर का गुणसूत्र सम्मिश्रण होता है। मनुष्य में नर का गुणसूत्र जो होता है उसका सम्मिश्रण होता है एक्स वाई का सम्मिश्रण होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, नवजात शिशु में, नवजात शिशु के लिंग का निर्धारण किससे वंशागत हुए गुणसूत्र द्वारा किया जा सकता है? तो पिता के गुणसूत्र के द्वारा ही किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, एक सामान्य मानव शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? बाईस जोड़ी। ये ऑटोसोम की संख्या बाईस जोड़ी होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होगा? कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होगा? तो पुरुष का वाई, पुरुष का वाई एवं स्त्री का एक्स क्रोमोसोम के मिलने से ही बालक का जन्म होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल हरी लाल हरी वर्णांधता होने का कारण क्या है? अंधता काने होने का कारण है एक्स गुणसूत्रों की वंशागति के कारण ही लाल हरी वर्णांधता होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, हीमोफीलिया में क्या होता है? जो एक हीमोफीलिया नाम की बीमारी होती है, उस बीमारी में क्या होता है? तो इस बीमारी में रक्त का थाका नहीं बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है? DNA fingerprinting. DNA fingerprinting का ही उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीन शब्द किसने बनाया था? जीन शब्द किसने बनाया था? डब्ल्यू एल जोहानसन के द्वारा ही सर्वप्रथम जीन शब्द का नामकरण जीन रखा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्णांधता वाले व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देगा। लाल रंग दिखाई कब देगा? जो लाल रंग हरा दिखाई देगा। वर्णांधता वाला जब व्यक्ति होगा तो उसको लाल रंग हरा दिखाई देता है। नेक्स्ट प्रश्न है, डीएनए अंगुली छाप तकनीक का उपयोग किसके संसूचन के लिए किया जाता है? विवादित जनकता, विवादित जनकता के लिए किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, गुणसूत्र में होते हैं, गुणसूत्र में क्या होते हैं? तो डीएनए और प्रोटीन पाए जाते हैं गुणसूत्रों में। नेक्स्ट प्रश्न है, डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? माता पिता और बलात्कारी और चोर, इन तीनों की पहचान करने के लिए ही डीएनए अंगुली छाप का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, टर्नर संलक्षण वाले क्रोमोसोम का विवरण क्या है? तो double four A plus X O Turner संलक्षण वाले क्रोमोसोम का विवरण है। नेक्स्ट प्रश्न है, संलग्नता। इस संलग्नता के बारे में, संलग्नता के बारे में अच्छी तरह से जानेंगे कि देखिए ये होता क्या है। पहले संलग्नता, तो इसमें एक ही गुणसूत्र स्थित जीनों में एक साथ वंशागत होने की प्रवृत्ति पाई जाती है और जीनों की इस प्रवृत्ति को संलग्नता कहते हैं। फ्रेंड्स, बता दें कि मनुष्यों में कई लिंग संलग्न गुण होते हैं, जैसे रंग रंगवर्णधनता, गंजापन, हीमोफीलिया, मायोपिया इत्यादि रोग जो होते हैं वही लिंग सह संलग्नता कहलाते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न थे सभी प्रश्न आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण थे। इसमें और भी प्रश्न पूछा जाता है कि मच्छर में गुणसूत्रों की संख्या होती है, गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है तो सिक्स, प्याज में सोलह, मक्का में मक्का में ट्वेंटी होता है, टमाटर में ट्वेंटी फोर होता है, घोड़ा में चौंसठ होता है और मनुष्य में छियालीस होता है, मनुष्य में छियालीस होता है। मनुष्य वाला बहुत बार पूछा जाता है। बिल्ली में अड़तीस होता है और चूहा में चालीस होता है। फ्रेंड्स, इस तरह से आप इन वीडियो को, यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।